Hi guys, what's up and welcome back to Gravity Circle, welcome back to GC 3.0। और पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों के साथ में बड़ी खतरनाक चीज़ डिस्कस की थी कि बड़ा कंफ्यूजन होता है relative lowering of vapour pressure के फॉर्मूला को लेकर कि भैया वो P one naught minus P S upon P S use करें या P one naught minus P S upon P one naught use करें। तो अगर डाइल्यूट सॉल्यूशन तक की बात है तो P one naught minus P S upon P S use करो, लेकिन अगर very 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 dilute solution है या आपको लग रहा है कि भैया बहुत ज़्यादा डाइल्यूट होने वाला है, वेपर प्रेशर बहुत ज़्यादा कम हुआ है, तो पी वन नॉट यूज़ कर लो। आपको मैंने बता ही दिया था। आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारी second colligative property that is called as elevation, elevation in boiling point, elevation in boiling point, जिसको हम लोग डिनोट करेंगे डेल्टा टी बी से, elevation in boiling point. मेरे प्यारे बच्चों, what is boiling point? हमेशा ध्यान रखना, it is the temperature, the temperature at which the vapour pressure, at which the vapour pressure of any liquid becomes equal to pressure of atmosphere, pressure of atmosphere, that is 1 atm, that is 1 atm is called as, is called as its boiling point. मतलब बेटा वो टेम्परेचर जिस पर आपके लिक्विड का वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाए, उस टेम्परेचर को बॉइलिंग पॉइंट बोला जाता है। यूजुअली आप लोग छोटी क्लास में ये पढ़ के आते हो कि बॉइलिंग पॉइंट का मतलब होता है ऐसा टेम्परेचर जिस पर आपका लिक्विड बॉयल होना स्टार्ट हो जाए। लेकिन बेटा जब लिक्विड बॉयल होता है तो कौन से फेज में जाता है? वेपर फेज में, गैशियस फेज में। और जो गैशियस फेज आपके पास में है वो आपका एटमॉस्फेयर है। तो सिंपल सी भाषा में बोला जाए तो आपके लिक्विड का जो वेपर प्रेशर होता है वो अभी ज़्यादा होगा, लेकिन जैसे ही वो वेपर फॉर्म में जाएगा उसका वेपर प्रेशर जैसे ही वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाएगा, आप बोलेंगे उसने अपने बॉइलिंग पॉइंट को अचीव कर लिया। क्या बात समझ में आ गई ना? What is elevation in boiling point? तो मेरा प्यारा बच्चा, मेरा प्यारा गुलगुला, बस एक बात का ध्यान रखना कि जो elevation in boiling point का मतलब होता है, इट सिंपली मीन्स कि जैसे ही आप आपके प्योर सॉल्वेंट में एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड करते हो, आपके प्योर सॉल्यूशन का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है उसमें बदलाव आ जाता है, वो इंक्रीज हो जाता है। मतलब जब एक प्योर वोले-, अ, प्योर वोलेटाइल सॉल्वेंट जब एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के साथ मिलकर एक सॉल्यूशन बनाता है तो उस सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट आपको ज़्यादा दिखाई देता है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, इमेजिन करो एक काली सुनसान रात में, एक सुनसान सड़क पे, जंगल में आप गाड़ी चला रहे हो, एकदम गाड़ी बंद हो जाती है, आप गाड़ी से उतरते हो, लेकिन उसके पहले आप सोचते हो कि काफ़ी सुनसान एरिया है, आप पहले गाड़ी चालू करने की कोशिश करते हो, लेकिन जैसे आप गाड़ी चालू करते हो आप देखते हो कि आपकी बैटरी का जो हीटोमीटर होता है, जो हीटिंग बताता है, वो हंड्रेड टच कर रहा है, मतलब आपकी गाड़ी गर्म हो गई है, मतलब आपकी गाड़ी में पानी ख़त्म हो गया है। आप गेट खोलते हो, गेट खोल के बोनट चालू करते हो और अचानक करके एकदम ट्रक आपके पास से निकलता है, आप डर जाते हो, आप एकदम देखते हो गाड़ी में से धुआं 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 निकल रहा है। आप अपने दोस्त से बोलते हो कि यार गाड़ी में पानी डालना पड़ेगा, नीचे एक नदी बह रही होती है, आप आपके दोस्त को बोलते हो कि जा ये डब्बा लेके जा और पानी भर के ला। आपका दोस्त नीचे जाता है और अचानक से ऐसा कुछ होता है। तो आपने मूवीज़ में सीन देखा होगा, तो गाड़ी में पानी डालते हैं। अब अगर आपने सच में गाड़ी देखी हो और गाड़ी में कौन सा पानी डालते हो उसका नाम देखा, उसको बोलते हैं कूलेंट। पानी में कूलेंट डाला जाता है। एंड व्हाट इज कूलेंट? एक हरे कलर का गाढ़ा गाढ़ा सा पानी होता है, होता वाटर ही है, लेकिन उस वाटर के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स, हैवी वाटर और भी कुछ सारी चीज़ें मिलाकर उसको हैवी कर दिया जाता है। ऐसा क्यों? अगर आप आपकी गाड़ी में नॉर्मल वाटर डालोगे तो क्योंकि गाड़ी चलती है, गाड़ी का इंजन गर्म होता है, वो पानी गाड़ी के इंजन को कूल करने के काम में आता है, गाड़ी के रेडिएटर्स को कूल करने के काम में आता है। लेकिन क्योंकि आप लगातार गाड़ी चला रहे हो और पानी क्योंकि मात्र 100 डिग्री पर बॉईल हो जाता है, आपका पानी उस इंजन को, उस रेडिएटर को ठंडा करने की जगह उसकी गर्मी अब्जॉर्ब करके खुद वेपर बन के उड़ जाएगा। तो ऐसे तो तुमको हर 10 किलोमीटर, 15 किलोमीटर, 20 किलोमीटर पे पानी डालना पड़ेगा गाड़ी में, तो ये तो बड़ा दिक्कत वाला काम हो जाएगा। इसलिए पानी को हैवी पानी बना दिया जाता है। पानी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स, हैवी वाटर, बहुत सारी चीज़ें मिलाकर उसको कूलेंट बना दिया जाता है। अब ये कूलेंट के अंदर क्योंकि हमने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट्स मिला दिए हैं, अब ये कूलेंट का बॉइलिंग पॉइंट बढ़ के शायद 105, 108 या 110 डिग्री पहुंच गया।
मतलब जब प्योर वाटर था तब उसका बॉइलिंग पॉइंट था 100 डिग्री, लेकिन अब जब आपने उसको कूलेंट बना दिया है, उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स मिला दिए, उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया। अब वो पानी में जब इंजन में रेडिएटर में जाएगा तो वो उसकी गर्मी अब्जॉर्ब कर पाएगा, गाड़ी को ठंडा कर पाएगा, क्योंकि ये 100 डिग्री पर बॉयल नहीं होगा। आप देखो आपकी गाड़ी भी 90, 95 या 100 डिग्री तक गर्म होती है, उससे ज़्यादा गर्म नहीं होती, उससे ज़्यादा फिर गाड़ी ख़राब हो जाएगी। तो आपका ये कूलेंट क्योंकि 110 डिग्री पर बॉयल होगा, अब ये बॉयल नहीं होगा, अब ये पानी कार के अंदर आराम से घूमेगा, आराम से घूमेगा और गाड़ी को ठंडा करता जाएगा और आपकी गाड़ी नॉन स्टॉप चलती रहेगी। तो ये आपका यूटिलिटी होती है elevation in boiling point की। तो elevation in boiling point क्या होता है? That when a pure solvent is added with non-volatile solutes, the boiling point of the solution increases and increases as compared to as compared to pure solvent, and it is called as elevation in boiling point. क्या ये बात बढ़िया तरीके से समझ में आ गई मेरे बच्चे? ठीक है। अच्छा, यहां पर मैंने आपको बोला कि elevation in boiling point is denoted by delta TB. अब मुझे एक बात बताओ, प्योर सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, तो यहां पर मैंने लिखा टी बी नॉट माइनस यहां पर मैंने लिखा T B. So this is the formula of your elevation in boiling point, where TB is the boiling point of solution and TB naught is the boiling point of pure solvent, boiling point of pure solvent, and this is your elevation in boiling point. क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चा लोगों को समझ में आ रही है? कोई परेशानी? पक्की बात? अच्छा, इसका एक ग्राफ बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, आओ हम इसका पहले ग्राफ भी सीख लें। बड़ा इजी ग्राफ है, कोई परेशानी वाली बात नहीं। यहाँ पर आप लोग इस स्केल पर मार्क करेंगे टेम्परेचर, यहाँ पर आप लोग मार्क करेंगे वेपर प्रेशर, साथ ही साथ आप लोग यहाँ पर मार्क कर देंगे यहां पर आप लोग साथ ही साथ मार्क कर देंगे 1 ATM, यानी यहां पर मैंने बोल दिया कि ये जो पॉइंट है this is the vapour pressure of ATM, I mean vapour pressure of atmosphere 1 ATM। और मैंने आपको सिखाया भी था भाई, जब कभी भी किसी लिक्विड का वेपर प्रेशर 1 ATM के बराबर हो जाता है उस टेम्परेचर को बॉइलिंग पॉइंट बोला जाता है। तो टेम्परेचर और वेपर प्रेशर, कितने टेम्परेचर पर एक लिक्विड का वेपर प्रेशर 1 ATM पर पहुंच रहा है, that is its boiling point. ठीक है, अब देखो ये मान लो तुम्हारे पास में एक सॉल्वेंट है, इस पॉइंट को मैं नाम दे दिया ए। टेम्परेचर बढ़ा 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 और इस पॉइंट पर आकर, ये बी पॉइंट पर आकर आपके इस सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर 1 ATM के बराबर हो गया, जिसका शुरुआत में टेम्परेचर कम था। आप देखो शुरुआत में इसका टेम्परेचर कम था तो इसका वेपर प्रेशर भी कम था, लेकिन जैसे जैसे आपने टेम्परेचर बढ़ाया तो कहीं ना कहीं इस पॉइंट पर पहुंच के आपके सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर 1 ATM के बराबर हो गया। तो मैंने इस टेम्परेचर को नाम दे दिया टीबी नॉट। अब मेरे पास में आता है सॉल्यूशन। अब एक बात बताओ, मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में क्या सिखाया है, relative lowering of vapour pressure, यानी जब आप प्योर सॉल्वेंट में नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिला दोगे तो सॉल्यूशन का vapour pressure original vapour pressure जो सॉल्वेंट का था प्योर फॉर्म में उससे कम हो जाएगा। इसीलिए यहां पर मैंने पॉइंट बी मार्क करा नीचे की तरफ, सी, या मुझे इसको कुछ ऐसा लिखना चाहिए, बिल्कुल इसके नीचे मुझे लिखना चाहिए यहां पर सी। जिस टेम्परेचर पे आपके सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर ज्यादा था, ये देखो, उसी टेम्परेचर पे आपके सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कम है। इसको बोलते हैं relative lowering of vapour pressure. आप लोग सब जानते हो सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर प्योर सॉल्वेंट के मुकाबले कम होता है एट द सेम टेम्परेचर। अब आपने इसको हीट करा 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 आ, इस पॉइंट पर आकर, डी पॉइंट पर आकर अब आपका सॉल्यूशन भी बॉयल होने लग गया, क्योंकि सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर 1 ATM के बराबर हो गया। तो हमने चेक करा कि भाई कौन सा टेम्परेचर पर आया होगा, ये इस टेम्परेचर पर आया, जिसको मैं नाम दे दिया TB. So the difference between this is called as delta TB. तो ये तुम्हारा ग्राफ हो गया और इस ग्राफ से ये इक्वेशन बन के आई। आप देखो टेम्परेचर स्केल पर इधर जाएंगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा, तो ये जो टेम्परेचर है ये कम होगा। तो यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं that TB is greater than TB naught. इसलिए तो वो फॉर्मूला बना। अब elevation in boiling point होता क्या है, हम लोग सब जानते हैं एक प्रकार की colligative properties है, तो it is directly proportional to molality. जब हम लोगों ने कुछ कैलकुलेशंस करे तो हमें ये पता चला that delta TB is directly proportional to molality. तो जब आप डेल्टा टीबी का प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाएंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है के बी एम Where Kb is called as ebullioscopic, ebullioscopic constant, ebullioscopic constant, या आप इसको बोल सकते हैं molal elevation, molal elevation constant. अच्छा, आप ध्यान रखिएगा क्योंकि डेल्टा टीबी एक प्रकार की colligative properties है, ये डिपेंड करेगी सॉल्यूट के ऊपर, लेकिन ये जो इब्यूलोस्कोपिक कांस्टेंट है इसकी वैल्यू डिपेंड करेगी सॉल्वेंट के ऊपर। It depends on the nature of solvent. ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जेई और नीट जैसे सवालों में आ सकता है कि भैया आप colligative property पढ़ रहे हो elevation in boiling point, तो elevation in boiling point definitely number of moles of solute या number of particles of solute पर डिपेंड करेगा, लेकिन ऐसी कौन सी चीज है इसके अंदर जो डिपेंड करेगी सॉल्वेंट के ऊपर, तो आप बोलेंगे इब्यूलोस्कोपिक कांस्टेंट। समझ में आ गई बात? अच्छा, मोलालिटी का फॉर्मूला हम सब लोग जानते हैं, सो डेल्टा टीबी का फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं, given mass of solute upon molar mass of solute into thousand upon given mass of solvent. आप चाहें तो आप ये वाला फॉर्मूला भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप लोगों को सॉल्यूट का मोलर मास पता लगाना हो तो। अगर आप लोगों को सॉल्यूट का मोलर मास पता लगाना है तो आप ये वाला फॉर्मूला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बेटा बहुत सिंपल और बहुत इजी चीज़ है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, आराम से नोट कर लो, कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो देख लो। चलो एक बात मैं आपको और सिखाना चाहूँगा, मुझे जगह बनानी होगी, मैं ग्राफ मिटाऊंगा और मैं आपको एक फॉर्मूला और सिखाऊंगा, क्योंकि मैंने जो डीपीपीज बनवाई है उसमें एक जगह पर आपको सवाल आया है केबी कैसे निकालते हैं। अगर आपको केबी निकालना हो तो केबी निकालने का फॉर्मूला होता है molecular weight of solvent M one, आप लोग जानते हैं एम टू सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर वेट है, तो M one is the molecular weight of solvent into R is your ideal gas constant, T B square यानी कि आपके सॉल्यूशन का जो बॉइलिंग पॉइंट है उसका square upon delta H of vaporisation यानी enthalpy of vaporisation into thousand. ये फॉर्मूला आप लोगों को यूज करना है to find the value of K B. Usually K B की वैल्यू फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं होती, बट आप लिख लो, that is molar mass of solvent R is your ideal gas constant, TB is the boiling point of solution, delta H is the enthalpy of vaporization. Note it down. ठीक है, नोट करो, नोट करो भाई, नोट करो, नोट करो भाई, नोट करो फटाफट। 28 मई को शाम 7 बजे अनअकैडमी पर जिस कैटेगरी में मैं पढ़ाता हूँ 8, 9, 10, 10th वाली, जिस कैटेगरी का नाम है जेई नीट फाउंडेशंस, इस कैटेगरी पर जेई नीट फाउंडेशन एनटीएसई, इस कैटेगरी पर हम लोग करने वाले हैं एक स्कॉलरशिप टेस्ट। वो स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है some basic concept of chemistry के ऊपर, जो चैप्टर मैं यहाँ पर अभी पढ़ा रहा हूँ। तो गाइज वैसे तो वो टेस्ट 8, 9, 10, 10th के बच्चों के लिए है, लेकिन अगर आप लोग चाहें तो आप लोग उस टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। उस टेस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। 7 बजे शाम को वो टेस्ट स्टार्ट होगा, 7:30 बजे एग्जैक्टली वो टेस्ट खत्म होगा। उस टेस्ट में 25 क्वेश्चंस रहेंगे, सारे 25 question some basic concept of chemistry से रहेंगे। और उसके बाद 7:30 बजे मैं एक स्पेशल क्लास अनअकैडमी पर लूँगा। वो स्पेशल क्लास के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। उस स्पेशल क्लास में मैं उस क्वेश्चन पेपर को, जो कि मैंने 25 क्वेश्चन पेपर का टेस्ट बनाया है अनअकैडमी पर, उसको मैं कराऊंगा सॉल्व, और आप लोग भी उसको साथ-साथ में अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो अगर आप इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे हो और अगर आप वो टेस्ट नहीं दे पाते हो तो कोई बात नहीं, आप वो स्पेशल क्लास ज़रूर अटेंड करना, जिसमें मैं आप लोगों के साथ में सम बेसिक ऑफ केमिस्ट्री के आईआईटी जेई लेवल के, नीट लेवल के जो सवाल आते हैं वो मैं डिस्कस कराऊंगा। तो डोंट फॉरगेट, आप लोगों को शाम 7 बजे वो टेस्ट देना है और 7:30 बजे फ्राइडे को क्लास अटेंड करनी है 28 मई को। Is that clear? Great. अच्छा, कई बार आपको आई वी दे रखा होता है, इसको बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। आप लोगों ने पढ़ा होगा लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, मतलब ये दिखती नहीं है लेकिन होती है। आपने क्लास 9 में पढ़ा होगा ना। जैसे पानी है, पानी को आपने टेम्परेचर उसके अंदर रखा, थर्मोमीटर, आपने एक टेम्परेचर नोट करा, आपने उसको हीट करा, लेकिन हीट करने पर टेम्परेचर पे वैल्यू बढ़ नहीं रही है, थर्मोमीटर की वैल्यू बढ़ नहीं रही है। तो आपसे 9th में सवाल पूछा था कि यार ये हीट कहाँ जा रही है, तो आप बोलोगे ये heat latent heat of vaporisation है, मतलब ये लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको तोड़ने का काम कर रही है ताकि वो वेपोराइज हो सके। तो ये हीट अब्जॉर्ब होती है लेकिन टेम्परेचर में, थर्मोमीटर में टेम्परेचर बढ़ता हुआ नहीं दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि वो हीट लिक्विड अब्जॉर्ब करके अपने मॉलिक्यूल्स को तोड़ रहा है, मॉलिक्यूल्स के बीच के फोर्स को तोड़ रहा है, तो उसको बोलते हैं इंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन। तो कभी-कभी क्या होता है, इंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन क्वेश्चन में दे रखी होती है, तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे? उसको सॉल्व करेंगे R T B square upon I V into thousand. मतलब यहाँ पर समझ गए क्या हुआ, M one upon delta H is equal to I V, M one upon delta H is equal to one upon I V, one upon I V. तो ये तुम्हारा elevation in boiling point का पूरा काम खत्म। ठीक है, प्लीज इसको नोट करो, आगे बढ़े। ग्रेट, तो यहां पर हमारी second important property that is elevation in boiling point खत्म होती है। अब हम लोग चलते हैं हमारी अगली प्रॉपर्टी की तरफ, दूसरी के बाद में तीसरी और बड़ी इंपॉर्टेंट colligative properties जिसका नाम है depression in freezing point. Depression in freezing point. तीसरी colligative property is the depression in freezing point. Depression in freezing point, delta TF, इसको डेल्टा टीएफ से डिनोट करेंगे। नाउ गाइस, फ्रीजिंग पॉइंट एक ऐसा टेम्परेचर जिसमें आपके लिक्विड का वेपर प्रेशर सॉलिड के वेपर प्रेशर के बराबर हो जाए, उसे बोला जाता है फ्रीजिंग पॉइंट। यानी सिंपल भाषा में बोला जाए तो एक ऐसा टेम्परेचर जिसपे आपका लिक्विड अपना फेज बदल के सॉलिडिफाई होने लग जाए, that is called as freezing point. तो आप चाहें तो लिख सकते हैं that the temperature, the temperature at which the vapour pressure of liquid becomes equal to the vapor pressure of solid and it is called as freezing point. वो तापमान जिस पर लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट हो जाए, यानी उसका वेपर प्रेशर सॉलिड के वेपर प्रेशर के बराबर हो जाए, उसको फ्रीजिंग पॉइंट बोला जाता है। इमेजिन करो गर्मी का मौसम जैसे अभी चल रहा है, खैर अभी तो लॉकडाउन चल रहा है, लेकिन अगर लॉकडाउन नहीं होता तो तुम लोगों को अपनी कॉलोनीज में कुल्फी बेचने वाला दिखता। एक ठेला होता है जिसको आप रेड़ी भी बोलते हो, एक गोल सा मटका होता है, उस पर लाल कलर का कपड़ा बंधा हुआ होता है, उस मटके के अंदर वो कुल्फी रखता है। कुल्फी बेचने सुबह सुबह घर से निकला होगा, घूमते घामते आपकी कॉलोनी में दोपहर के 12-1 बजे आया, 2 बजे आया, कभी 4 बजे आया, जब सबसे ज़्यादा गर्मी होती है। आप खुद जानते हो कि अगर इतनी गर्मी में, इतनी ज़्यादा गर्मी में अगर आप बर्फ़ को रखोगे तो बर्फ़ मेल्ट हो जाएगी, और बर्फ़ यानी आइस 0 डिग्री सेल्सियस पर फ्रीज हो जाती है। अब आपने बर्फ़ में कुल्फी के डब्बे रख के आप बेचने निकले। अभी तक कुल्फी फ्रिज में थी तो तो जम रही थी, लेकिन जब वो बर्फ़ में रख दी जाती तब भी जमी हुई रहती है। आप इमेजिन करो एक बंदा कुल्फी बेचने सुबह निकला है और वो शाम तक कुल्फी बेच रहा है, लेकिन कुल्फी पिघली नहीं, कुल्फी जमी की जमी है। तो आप बोलोगे कुल्फी को मटके के अंदर जमाया किसने? आप बोलोगे सर बर्फ़ में रखी ना। तो मैं एक सीधा सा जवाब पूछूंगा कि यार कुल्फी एक प्रकार का मिक्सचर है, एक प्रकार का हेट्रोजीनस मिक्सचर है। कुल्फी में दूध, पानी, शक्कर, कलर, केसर, पिस्ता, बादाम, मलाई, नमक, पता नहीं क्या क्या है। तो यार एक तरीके का हेट्रोजीनस मिक्सचर है वो तो। और प्योर पानी अगर होता तो 0 डिग्री पर जमता, लेकिन कुल्फी का 0 डिग्री पर जमना मेरे समझ में नहीं आ रहा है। कुल्फी को जमाने के लिए, कुल्फी को फ्रीज करने के लिए हमें माइनस टू, माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस की ज़रूरत है, सब ज़ीरो टेम्परेचर की ज़रूरत है, क्योंकि वो एक कॉम्प्लेक्स सॉल्यूशन है। तो यार अगर कुल्फी माइनस टू या माइनस थ्री डिग्री पर जम रही है तो बर्फ़ के तो बस की बात नहीं है उसको जमाना, क्योंकि बर्फ़ तो 0 डिग्री पर जमती है। बर्फ़ के लिए माइनस टू, माइनस थ्री टेम्परेचर अचीव करना नामुमकिन है, क्योंकि बर्फ़ का यानी आपके वाटर का वेपर प्रेशर सॉलिड के वेपर प्रेशर के बराबर कब हो जाता है? जब तापमान 0 डिग्री सेल्सियस हो। तो बर्फ़ का माइनस टू, माइनस थ्री अचीव करना मुश्किल है।
तो, तो कुल्फी का मेल्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि कुल्फी जमेगी माइनस थ्री पर, इमेजिन करो, और बर्फ जीरो डिग्री है, तो ये तो ज़्यादा टेम्परेचर हो गया ना, जीरो डिग्री सेल्सियस कुल्फी के लिए मोर हो गया, तो कुल्फी तो मेल्ट हो जाएगी। लेकिन क्या कुल्फी मेल्ट होती है? नहीं। तो फिर क्या होता है सर? अच्छा, तुमने कुल्फी तो खाई होगी, जब कुल्फी को अपन साइड से ऐसे करके अपन उसको खाते हैं तो थोड़ा नमक नमक का टेस्ट आता है। अब आप बोलोगे सर नमक का टेस्ट आता है, नमक का टेस्ट क्यों आता है सर? नमक का टेस्ट तो आता है, ये बात तो आपने सही बोली, पर नमक का टेस्ट क्यों आता है सर? क्या कुल्फी वाला पागल है जो इतनी प्यारी स्वीट डिश में नमक मिलाएगा? नहीं, नमक का टेस्ट आता है उस बर्फ की वजह से। पता है क्यों? क्योंकि जो कुल्फी को जमाने वाली बर्फ बनाई जाती है उस बर्फ में प्योर वाटर ना होते हुए उस बर्फ के अंदर नमक होता है। मतलब प्योर पानी को नहीं जमाया जाता, बर्फ बनाने के लिए नमक के पानी को जमाया जाता है, यानी पानी के अंदर पहले नमक घोल के फिर उसको जमाया जाता है। तो सर उससे क्या होता है? नमक एक प्रकार का नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, आपने उसे पानी में मिलाकर एक प्रकार का सॉल्यूशन बना दिया। अब पानी प्योर सॉल्वेंट नहीं है, अब वो सॉल्यूशन है। और जब नमक का सॉल्यूशन आप जमाते हो तो वो जीरो पर ना जमते हुए माइनस थ्री माइनस फोर डिग्री पर जमता है, यानी उसके फ्रीजिंग पॉइंट में कमी आ जाती है। पानी जो कि जीरो पर जम जाता था अब वो जीरो पर ना जमते हुए माइनस फोर पर जम रहा है, फ्रीजिंग पॉइंट में कमी आ रही है, and that is called as depression in freezing point. और इसीलिए तुम्हारा जो कुल्फी होता है वो बर्फ में रखे होने के बाद भी मेल्ट नहीं होता, क्योंकि कुल्फी को जमाने के लिए माइनस थ्री टेम्परेचर चाहिए और नमक का पानी माइनस फोर डिग्री पर जमता है। तो बर्फ ज़्यादा ठंडी है और कुल्फी को जमने के लिए कम टेम्परेचर चाहिए, इसलिए कुल्फी जमी हुई रहती है। तो ये प्रिंसिपल लगता है वहाँ पर depression in freezing point का। आपने एक वर्ड सुना होगा anti freeze agent. Anti freeze agent, इसका काम पता है क्या होता है? देखो, जैसे मान लो एक बहुत, अम, यूरोपियन कंट्रीज में बहुत बर्फ गिरती है, इतनी बर्फ गिरती है कि रास्ते ब्लॉक हो जाते हैं। तो बर्फ हटाने के लिए वहाँ की सरकार वाले क्या करते हैं, उस पर नमक का पानी छींट देते हैं, सॉल्ट वाटर छींट देते हैं, ब्राइन सॉल्यूशन छींट देते हैं। उससे क्या होता है, अब बर्फ में नमक मिल गया, बर्फ में नमक मिल गया, बर्फ जमती है जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो मान लो उस एरिया का टेम्परेचर, मान लो उस एरिया का टेम्परेचर जीरो डिग्री है या माइनस वन है या माइनस टू है, बहुत चिल हो रही है, लेकिन जैसे ही बर्फ में नमक मिला सॉल्यूशन बन गया।
और अब बर्फ का, आई मीन जो नमक का और पानी का सॉल्यूशन बना है उसको जमने के लिए टेम्परेचर तो माइनस फोर माइनस फाइव चाहिए, तो वो बर्फ़ अपने आप मेल्ट होने लगेगी, वो लिक्विफाई हो जाएगी। अब वो नमक का पानी हो गया। अब नमक के पानी को जमाना तो टेम्परेचर और कम करना पड़ेगा जो वहाँ पर है ही नहीं, minus one minus two minus three minus four, तो तुरंत मेल्ट होने लगता है। नमक की वजह से बर्फ़ पिघलने लगती है और फिर उसको वो ईजीली हटा देते हैं। तो एंटी फ्रीज एजेंट क्या होते हैं? वो इलेक्ट्रोलाइट्स जो बर्फ़ के मेल्ट, अ, फ्रीजिंग पॉइंट को कम कर देते हैं, जैसे कि आपका सॉल्ट, ठीक है, जो उसको फ्रीज होने से रोकते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है NaCl। तो हम इसके बारे में यहाँ पर लिख देते हैं that when a non volatile solute is added to the solvent to form a solution, then the freezing point of solution decreases as compared to the freezing point of pure solvent. इसे बोला जाता है depression in freezing point. And the solute that decreases the freezing point is called as antifreeze agent. Antifreeze agent. समझ में आ गई बात आप लोगों को? चलो पहले इसका एक कर्व पढ़ लेते हैं। अगेन यहाँ पर मैं प्लॉट करूंगा टेम्परेचर, यहाँ पर मैं प्लॉट करूंगा वेपर प्रेशर। अब गाइस यहाँ पर कर्व देखना थोड़ा सा चेंज आता है। यहाँ पर कर्व ऊपर से शुरू होता है। मैंने टेम्परेचर कम किया, कम किया, कम किया, कम किया, कम किया, कम किया और इस पॉइंट पर आकर मेरा जो सॉल्वेंट है वो फ्रीज होना शुरू हो गया। This is the point where my solvent starts freezing. तो इसको मैंने नाम दे दिया टी एफ नॉट। खैर अभी मैं टेम्परेचर और कम करूंगा और अल्टीमेटली मेरा जो सॉल्वेंट है वो इस पॉइंट पर आकर कंप्लीटली फ्रीज हो गया। इस पॉइंट पर आकर वो कंप्लीटली फ्रीज हो गया, ना उसका वेपर प्रेशर सॉलिड के वेपर प्रेशर के बराबर हो गया। ठीक है, तो इस कर्व को मैंने नाम दे दिया ए से बी।
या इसको सी कर लो और इस पॉइंट को नाम दे दो बी। बी वो पॉइंट है जहां पर आपका लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट होना शुरू हो गया और सॉलिड लिक्विड मैंने इक्विलिब्रियम पे आ गया। This is the equilibrium point जहां पर लिक्विड और सॉलिड कन्वर्ट होना शुरू हो गया। यहाँ पर फ्रीजिंग पॉइंट आ चुका है। अब जैसे जैसे मैं टेम्परेचर गिराता जाऊंगा मेरा सॉल्वेंट पूरी तरीके से जमता जाएगा। हमने अचीव कर लिया हमारा फ्रीजिंग पॉइंट। तो ये तुम्हारे सॉल्वेंट का हो गया। यहाँ पर तुम्हारा सॉल्वेंट लिक्विड था, यहाँ पर तुम्हारा सॉल्वेंट सॉलिड हो गया और ये पॉइंट पर लिक्विड और सॉलिड के बीच में अभी इक्विलिब्रियम आया, यानी जितना सॉलिड है उतना ही लिक्विड भी है। ठीक है, अब मैंने क्या करा, सॉल्यूशन ले लिया। अब आप सब लोग जानते हो सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर सॉल्वेंट के मुकाबले हमेशा कम रहता है, relative lowering of vapour pressure. तो सॉल्यूशन का कर्व हमेशा नीचे चलेगा। मैंने इसका टेम्परेचर कम किया, कम किया, कम किया, कम किया और ये इस पॉइंट पर आकर आपके सॉल्यूशन ने इस पॉइंट पर आकर फ्रीजिंग पॉइंट अचीव किया। ये इसका फ्रीजिंग पॉइंट आ गया। तो आप देख सकते हो कि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूं टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो delta T F naught is greater than delta T F, यानी freezing point of pure solvent is greater than solution. मतलब जो सॉल्यूशन बना उसका फ्रीजिंग पॉइंट सॉल्वेंट के मुकाबले कम हो गया। इसी को तो depression in freezing point बोलते हैं। फ्रीजिंग पॉइंट में कमी आ गई। So this is the curve of freezing point. तो यहाँ पर अगर आपको कोई डेल्टा टी एफ निकालने को बोलता है तो आप क्या फॉर्मूला यूज करेंगे? आप यूज करेंगे delta T F naught minus delta T F, where delta T F naught is the freezing point of solvent and it is the freezing point of solution. Is that clear to you? Is that clear to you बच्चा लोग? चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो ताकि फिर अपन इसका डेरिवेशन कम कर सकें। ठीक है, कर्व क्लियर है, ग्राफ क्लियर है, ग्राफ क्लियर है। अच्छा, हम लोग सॉल्यूशन का यहीं तक बनाते हैं, लेकिन अगर आप रियलिटी में देखोगे तो थोड़ा सा ये और आगे तक एक्सटेंडेड रहता है, पर हमको उसको करने की जरूरत नहीं है। हमको तो वो पॉइंट चाहिए जहां पर आपका लिक्विड सॉल्यूशन अभी लिक्विड फॉर्म में, यहां पर ये इसका सॉलिडिफाई होना स्टार्ट हो जाए, ये पॉइंट चाहिए हमको।
ठीक है, चलो अब again with some experimentation and some calculations हमें ये बात सबको पता है कि depression in freezing point भी colligative property and it is depends on the number of moles of solute. तो इससे हमें पता चला कि डेल्टा टी एफ भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, मोलालिटी के। जब आप यहाँ पर प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाते हो तो आपको यहाँ पर मिलता है के एफ मल्टीप्लाई बाय एम। जैसे वो इब्यूलोस्कोपिक कांस्टेंट था, ये क्रायो, ये क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट होता है, या इसको बोला जाता है मोलल, मोलल depression कांस्टेंट। और जिस प्रकार आपका इब्यूलोस्कोपिक कांस्टेंट या मोलल elevation कांस्टेंट के बी सॉल्वेंट पर डिपेंड कर रहा था, it also depends on solvent, it also depends on the nature of solvent. आपका सॉल्वेंट जिस प्रकार का होगा इसकी वैल्यू चेंज होगी, यानी अलग-अलग सॉल्वेंट्स के लिए के बी और के एफ की वैल्यू अलग-अलग होगी, जो आपको सवालों में यूजुअली गिवन होती है। ठीक है, अच्छा, अगर आपको यहाँ पर डेल्टा टी एफ में इस सवाल में अगर आपको बोला जाए कि आप ये जो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर रहे हो इसका मोलर मास बताओ या ऐसा गिवन मास बताओ, तो आप यहाँ पर मोलैलिटी के फॉर्मूले को खोल सकते हो, W two upon M two into thousand upon W one, and this is the formula. यहाँ sorry this is K F, really sorry. अगर यहाँ पर भी आपको के एफ निकालना हो तो वही फॉर्मूला है, एम वन यानी molar mass of solute, R यानी आइडियल गैस कांस्टेंट, यहाँ पर टी एफ स्क्वायर आ जाएगा। Freezing point of solution, T F is the freezing point of solution divided by delta fission H, enthalpy of fission, यानी कौन सा जब आपका लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है तो कितनी एनर्जी छोड़ रहा है या कितनी एनर्जी अब्जॉर्ब कर रहा है, that is enthalpy of fission into thousand. ये फॉर्मूले से आप चाहें तो के एफ की वैल्यू निकाल सकते हैं। ठीक है, कोई परेशानी, कोई दिक्कत, किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम? ग्रेट। तो गाइज यहाँ पर आपका depression in freezing point भी खत्म होता है। अब इन द अपकमिंग लेक्चर यानी अगले लेक्चर में मैं इसके न्यूमेरिकल्स कराऊंगा बहुत बेहतरीन तरीके से। We will solve some numerical. फिर हम लोग शुरू करेंगे आपका ऑस्मोटिक प्रेशर। ऑस्मोटिक प्रेशर कंप्लीट करने के बाद हम लोग जाएंगे, um, एसोसिएशन, डिसोसिएशन और वेंट ऑफ फैक्टर पर और न्यूमेरिकल। मतलब आप मान के चलो एक दो तीन चार, तीन चार लेक्चर और लगेंगे विद न्यूमेरिकल्स। कॉन्सेप्ट की बात करूं तो दो लेक्चर, दो लेक्चर, एक ऑस्मोटिक प्रेशर समझाना है और एक आपको मो-, अ, वेंट ऑफ फैक्टर समझाना है। तो दो लेक्चर में काम खत्म कर दूंगा, लेकिन न्यूमेरिकल को अगर जोड़ लूँ तो चार लेक्चर, दो लेक्चर न्यूमेरिकल के भी लगेंगे। तो हम लोग इसको यहीं खत्म करते हैं, इसके आगे की बात we will do in the next lecture. तब तक के लिए bye bye, see you and have a great day बच्चा लोग।